चत्रपती सिवाजी महराज की चत्रपती सिवाजी महराज की इते मंचावर इते मंचावर खासदार आहे कि और ये कामदार सुद्दा है कि यह बोलत हैं येल्क येल्क कोड अगरक कियो गोर्ट है येलकोर येलकोर कि येलकोर कि pictures येलकोट बालु मामाचा अन्नावाने बालु मामाचा अन्नावाने हर हर महादे मी महारास्ताचे कुलुदैवत विठोबा रखुमाई आणि माधेश्वरी देवियांचा चरनी नत्मस्तक होतो तुमा सर्वानाही माजा प्रेम पुर्वग नमस्कार चत्रपती सिवाजी महाराज की इस पवित्र भूमी को मैं स्रध्धा पुर्वग नमन करता हूं ये धर्ती संतों की है वारकारी संप्रदाय अनेक संतों का आशिरवाद हम सब के उपर है उनकी प्रेणा से आज मोधी विट्सित भारत के लिए आप से आशिरवाद मांगने आया है सबसे पहले तुम्हां शमा मांगता हूं शमा इस बात की कि हमारे देश के पोलिटिशनों ने ऐसी आदत डाली है कि सभा अगर ग्यारा बजे गोसिद होती है तो नेता एक बजे आता है और जनता को भी दिरे दिरे आदत लग गई हां यार वो तो एक बजे आएंगे अब मेरी मुसिबत है कि मैं समय पर आए जाता हूँ और उसके कारान बहुत से नागरिकों को अन्याय होता है मैं आया हूँ तब से देख रहा हूँ पूरा जुलूस आ रहा है वहां से अब इतनी बड़ी तादाद में जो लोग आ रहे हैं मैं उनको मेरी बात नहीं कह पाऊंगा इसलिए जो अभी पहुँचे नहीं है मैं उनके भी पहले से ख्षमा मांगता हूँ क्योंकि आगे के कारकम में जाने के लिए मैं अपनी बात करके चला जाओंगा तो आप कुरपा करके मुझे ख्षमा कीजिए आप इतने दूर दूर से आते होंगे गावों से आते होंगे और इस सभा के लिए आते होंगे लेकिन मेरी कठिना ही है कि मैं आपके दर्शंग किये बिना आगे निकल जाओंगा तो मैं एक च्वामा करके मेरी बात शुरू करता हूं लेकिन साथियों यह जो भुजूम मैं देख रहा हूं वाद धूप में भी इतने लोग खड़े हैं यह प्यार बहुत बड़ी ताकत होती है कि इतनी बड़ी तादान में माता है बहने आथिरवाद देने आए जीवन में इससे बड़ा सवभाग्य क्या होता है कि पिछले दस साल में आपने जब से मुझे काम दिया है अपने शरीर का कण कण और समय का पल पल सिर्फ और सिर्फ नबन भाव पुर्वक आपकी सेवा में लगाया है आज देश के लोग महराश्ट्र के लोग मोदी सरकार के दस साल और कॉंग्रेस सरकार के साट साल में अंतर देख रहे हैं जो कॉंग्रेस साट साल पंचाय से लेकर के पार्लामेंट तक उनी का रात था और किसी की आवाज ही नहीं थी विपक्स तो था ही नहीं और मिडिया भी बहुत छोटा था उस समय लेकिन साट साल में जो नहीं कर पाए यह आपके सेवक ने दस साल में करके दिखाया है पिछले साट साल में आपने कई बार कॉंग्रेस के सभी प्रधान मंत्रियों के मुँ से उनके सभी नेताओं के मुँ से एक ही बात सुनी होगी गरीबी हटाएंगे गरीबी हटाएंगे गरीब माला जबते रहते ने और हर चुनाव में गरीब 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 है अ आपके सयोग से है और आपने मुझे जो कुछ भी सीच्छा दिख्चा दी है उसके कारण, दस साल में इस देश के 25 करोड लोगों को गरीबी से बाहर निकालने में हमें सफलता मिली है, भाज्यों बेहनों आप मुझे बताइए, कोई अगर गरीबी से मुक्त होता है, तो आपको अच्छा लगता है कि नहीं लगता है, कोई गरीब का भला हो, तो आपको अच्छा लगता है कि नहीं लगता है, जरा माता है बेहने बताए अच्छा लगता है नहीं लगता है अच्छा लगता है अगर किसी को गरीबी से बहार निकालते हैं तो हमें पुन्य मिलता है और नहीं मिलता है पुन्य मिलता है और नहीं मिलता है यह 25 करोर लोग गरीबी से बहार निकले तो इसका पुन्य किसको मि मिलेगा इसका पुन्य किसको मिलेगा मोधी को नहीं मिलेगा यह जो पचीस करोर गरीबी से बाहर आये ना वो जो आशिरवाद दे रहे हैं उस पुन्य के हकदार सिर्फ और स्रफ आप लोग हैं क्योंकि आपने वोट दे कर मोधी को ये काम करने के लिए कहा था और इसलिए इस पुन्य के सच्चे अधिकारी आप है आज 80 करोर देश वाद्यों को उनकी ठाली भरी हुई रहती है उनका चूला जलता रहता है उनका बच्चा भूखा नहीं सोता है 80 करोर लोगों को मुप्त खाना मिलता है इसका पुन्य किसको मिलता है आपको मिलता है आपने मोदी को वोट दे करके ये पुन्य कार्य करने के लिए भेजा है साथियों जब देश में मजबुत सरकार होती है तो उसका ध्यान वर्तमान के साथ ही बविश्य की योजनाओं पर भी होता है यही सोचकर आज भाजपा सरकार रेल, रोड, एरपोर्ट पर अभूत पुर्वक खर्च कर रही है जितना कॉंग्रेस सरकार ने अपने दस साल में खर्च किया उतना आज हम एक साल में खर्च कर रहे हैं तभी तो आज आप हर तरफ आध्धुनिक इंफ्रासक्तर देख रहे हैं इसका सीधाल आप वगवान विट्टल की इस धर्ति को भी हो रहा है यहां पालखी मार्ग हो, रेलिवे का काम हो, एरपोर्ट का काम हो ऐसे हर काम पर महायूती की हमारी सरकार तेजी से काम कर रही है बहई और बहनों, महराष्ट की जनता जब प्यार देती है, जब आशिरवाद देती है तो कोई कसर नहीं छोड़ती है लेकिन अगर कोई अपना वचन पूरा नहीं करता तो महराष्ट की जनता उसे भी बराबर याद रखती है रखती है कि नहीं रखती है और हिजाब बराबर समायाने पर चुकता करती है कि नहीं करती है अब देखिए, पंदरा साल पहले एक बहुत बड़ी नेता यहाँ चुनाव लड़ने के लिए आये थे कहते हैं कि तब उन्होंने डूबते सुरज की सपत लेकर कहा था कि यहाँ सूखे से प्रभाविछ छेत्रों तक पानी पहुँचाएंगे उन्होंने पानी पहुचाया क्या? पानी पहुचाया क्या? याद है ना? अब उनको सजा देना का समया गया है एक वो दिन था और एक आज का दिन है वो यहाँ से चुनाव लड़ने की हिम्मत नहीं जुटा पाए साथियों विदर्भ हो मराठवाड़ा हो बुन्द बुन्द पानी के लिए तरसाने का ये पाप सालों साल से होता रहा है कॉंग्रेस को साट साल तक देश ने राज करने का हक दिया काम करने का मोका दिया साट साल में दुनिया के अनेक देश पूरी तरह से बदल गए लेकिन कॉंग्रेस किसानों के खेट तक पानी भी नहीं पहुचा पाई कि 2014 में देश में 99 सिचाई योजना ऐसी थी करीब 100 सिचाई ऐसी योजना थी जो कई-कई दसकों से लटकी पड़ी थी इसमें भी सबसे जादा 26 पर योजना महराष्ट की थी सोचिए कितना बड़ा धोका इन लोगों ने महराष्ट को दिया है साथियों हर खेट में पानी पहुचाना हर घर तक पानी पहुचाना यह मेरे जीवन का बहुत बड़ा मीशन है 2014 में सरकार बनने के बाद मैंने पूरी शक्ति इन सिंचाई परियोजनाओं को पर लगा दी आज कॉंग्रेस की लटकाई वो करीब परिफ सो सिंचाई परियोजनाओं से 63 परियोजनाएं पूरी हो चुकी है जिस निलवांडेक डेम का इंतजार पचास सालों से हो रहा था उसे हमने पूरा करवाया गौसी खुर्ट परियोजनाओं का ज्यादार काम एकनाजी अजित दाजा और देवेंदर जी की टीम तेजी से पूरा कर रही है हमारी सरकार पांच साल में ही ग्यारा करोड से ज्यादा गरों तक नल से जल पहुंचा चुकी है दस साल में माइक्रो इरिगेशन का दाइरा भी दो गुने से अधिक बड़ा है इसका लाब यहां केली की पैदावर से जुड़े किसानों को भी हो रहा है साथियों जब देश की आज हादी के 45 साल हुए कि इतना बड़ा उत्सव था कोई और नेता होता तो क्या करता को एक बड़ा स्तंब खड़ा कर देता उस पर अपना नाम कमाने का विचार नहीं आया सरकार का नाम कमाने का विचार नहीं आया तब मैंने संकल पर लिया था कि देश के हर जीले में 75 साल के नीमीद 75 अमरत सरोवर बनवाऊंगा अमरत सरोवर अभ्यान के तहट अनेकों अमरत सरोवर देश के हर जीले में बने हैं यह अमरत सरोवर मेरे दिमाग में मेरा किसान था मेरे दिमाग में खेत था मेरे दिमाग में सूखे खेतकों को पानी पहुँचाने का एक संकल पर था ये अम्रूत सरोवर आज की नहीं बल्कि आने वाली पीडियों को भी बहुत काम आने वाले हैं शाथियों ये हमारा महराश्ट तो सहकारित काती धर्ती है यहां के हमारे सुगर कोपरेटिव की किसानों को ससक्त करने में बहुत बड़ी भूमिका रही है मोदी देश की पूरी ग्रामिन अर्थ वबस्ता में सहकारिता के धायरे को बढ़ाने के लिए प्रतिबद्द है इसलिए 2019 में जब आपने फिर पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई तो हमने पहली बार देश में सहकारिता के लिए अलग मंत्रा ले बनाया अलग मिनिस्ट्री बनाई हमने देश भर में दस हजार किसान उत्पादक संग एप्योस बनाने का भ्यान शुरू किया जिस में से आठ हजार बन भी चुके हैं यहां माहरा समय एप्योस शांदार काम कर रहे हैं ऑनलाइन बिक्री से लेकर एक्सपोर्ट तक यहां के हमारे किसान उत्पादक संगों का दाइरा लगातार बढ़ रहा है यह हमारी पिएस उनको भी मजबूत किये जा रहा है इनको सरकार की अनेक दूसरी योज्राओं की सेवाएं देने के लिए भी तयार किया जा रहा है आने वाले पांच वर्सों में सरकार का लख्ष दो लाग सहकारी समित्या बनाने का है साथ यों आप सभी जानते हैं कि जो छोटा किसान होता है उसके पास भन्नारण की प्रयाप्त सुविदा नहीं होती है इसलिए उसे मजबूरी में कम दाम पर अपनी उपज बेचनी पड़ती है अब हमने दुनिया की सबसे बड़ी अन भन्नारण योजना पर काम चुरू किया है इसकी जिम्मेदारी भी सहकारी संस्ताओं को दी गई है इसे किसान को अपने हिसाब से उपज मार्केट में लाने का विकल्प मिलेगा बीजेपी ने अपने संकल्प पत्र में प्याज, तमाटर और आलू किसानों की उपज की भी चिंता की है आने वाले पांट साल में देश भर में विशेश टोरेज क्लस्टर बनाए जाएंगे इसका बहुत बड़ा फाइदा महराश्टर के प्याज किसानों को होगा साथियों ये अगाडि वाले किसानों को लेकर के बड़ी बड़ी बातें आज करते हैं 2014 से पहले जब इनकी सरकार थी तब क्या सिची सी एक किसानों को याद दिलाना मेरा दाईत्व है और मैं यहां किसी की आलोचना करने नहीं आया हूँ मैं देश की जनता को महराश्य की जनता को मेरे देश के किसानों को सच्चाई से अवगत कराना चाहता हूँ दस साल जब रिमोट कंट्रोल वाली सरकार चलती थी तब यहां के कद्दावर नेता देश के कर्शिमंत्री थे और क्या हुआ था जब यहां के बड़े कद्दावर नेता दिल्ली में बैटे राज करते थे तो गन्ने का एफार पी करीब दो सो रुपिय था और आज मोदी के सेवा काल में गन्ने का एफार पी तीन सो चालिस रुपिय प्रती क्विंटर यानि करीब करीब साड़े तीन सो रुपिय जब यह कद्दावर नेता वहां क्रिशी मंत्रित के नाते बैटे थे तब गन्ना किसान अपने एरियर के लिए शूगर कमिशन के ऑफिस का चक्कर लगाते थे आज ऐसी स्तिती नहीं है आज देश में करीब करीब सत्थ प्रतिशत एरियर पेमेंट होता है 2014 में गन्ने का एरियर पेमेंट 57,000 करूर पिये का था और इस साल एक लाग 14,000 करूर पिय की पेमेंट हुई है इसमें 32,000 करूर पिये महराश्टर के किसानों को मिले है साथियों इंकम टेस्ट को लेकर हमारी सूगर मिल्च 90 के दसक से परेशान थी और ये कद्दावर नेता दिल्ली में बैटे थे मैं उनको बार बार समझाता था भाई आपके महराश्टर में भी एक कॉपरेट्यू मिले हैं सुगर की गुजरात में भी हैं परेशानी हो रही है मैं गुजरात का मुख्यमंत्री था चिठियां लीग रहता था मिलकर के बताता था लेकिन 2014 से पहले ये कद्दावर नेता का डिपार्टमेंट होने के बावजिव पे सुगर मिल्ज की इंकम टेस्ट की समस्या का समाधान नहीं किया जब मोधी को सेवा करने का मोका मिला एंडिये की सरकार मनी तो हमने उसका समाधान कर दिया हमने कोपरेटिव सुगर मिलों को दस हजार करोड रुपे की रहत दी यानि पुरानी इंकम ट्रेक डिमान माप की कानूनी मामलों का समाधान भी किया इसका फाइदा हमारे गन्ना किसानों को हुआ मार्ट 2023 से शुगर मिलों को हमने दस जार करोड उपे का विशेस लून का प्रावदान भी किया है ताकि शुगर मिल हर प्रकार का काम तेजी से कर सके किसानों की पेमेंट न रुखे जब यहां के एक अद्दावर नेता दिल्ली की सरकार में से तब सरकार ने देश के किसानों से सिर्फ साड़े साथ लाग रुपिय की खरिद की थी साड़े साथ लाग करोड की आज दस सान में बीस लाग करोड रुपिय की खरिदी हमने करके दिखाई है कहां साड़े साथ लाग करोड और कहां बिस लाग करोड महराश्चत के दलहन तिलहन किसानों से 16,000 करोड रुपे की खरीद हमारी सरकार ने की है साथ क्यों पहले दिल्ली से किसान के नाम पर थोड़ा भी पैसा निकलता था तो यहां कॉंग्रेस का पंजा उसे लूट लेता था लेकिन अब दिल्ली में आपका यह बेटा बैठा है अब दिल्ली से आपके हग की निकली पाई पाई आपके खाते में पहुंची है पीम किसान संबान निटी के तहट तीन लाग करोड रुप्ये किसानों के खाते में जमा हुए है इसमें महारास पके किसानों को भी हजारों करोड रुप्ये मिले हैं साथ कök बीते सगों में किसानों नगी पैदावर में भारत को आत्मंदिर भर बनाया हैं अम अन्यदाता बने रीट साल पहले देश में चालीश करोल लीटर इथनोरोब उत्वाजन होता था अब देश में पांसो करो लीटर उससे भी जादा इथरिनोल का उत्पादन होता है इससे पिछले दस सालों में किसानों के पास सत्तर हजार करो रुपे अतिरिक्त गए है और ये पैसा गन्ना किसानों को मिला है साथ क्यों हमने गोबर्दन योजना भी शुरू की है एंडिये सरकात देश घर में गोबर्दन प्लांट लगा रही है ताकि पस्चुओं के गोबर्दन गैस गैस से बिजली और किसानों की कमाई भी बढ़े इसमें से जैवी घाज प्यादा हो ताकि हमारी जमीन के लिए काम आ जाए और कम किमत में उपलब्द हो साथ कियों किसानों को सौर उर्जा दाता बनाने पर भी हम काम कर रहे हैं पीम कुसुम योजना से सोलर प्रम के लिए खेट खाली पड़ी जमीन में छोटा सा सोलर प्लांट लगाने के लिए सरका मदद दे रही है इससे किसान मुफ्त बिजली भी उप्योग कर पाएगा और बाकी बिजली सरकार खरीदेगी अब तो मोदी ने हर परिवार के बिजली बिल को जीरो करने का बिड़ा उशाया है पीम सुर्य घर मुफ्त बिजली योजना बनाने के पीछे यही उद्देश है इसके तहस घर की चत पर सोलार पैनल लगाने के लिए सरकार मदर्स करीगी बैंक खाते में पैसा डालेगी जितनी जरुस हो उप्तिनी मुफ्त बिजली का उप्योग करो और बाकी बिजली सरकार को बेच दो कमाई करो यानि बिल भी जिरो और बिजली से कमाई भी ये होता है मोदी की गारेंटी का मतलब बाईयो बहनों विक्सित भारत बनाने में देश की नारी शक्ति की बहुत बड़ी भूमिका है मोदी गाउं की अपनी करोरो बहनों को ससक्त करने में जूटा है दस बिरस में हमने 10 करोड बहनों को स्वयम सहत선ों से जुड़ा है आज ये बहने गाउं की अर्तिवाब्था को गती दे रही है हमारे प्रयासों से कुछ समय के भीतर एक करोड बहने लगपती दीदी बनी है आकड़ा बहुत बड़ा है एक करोड बहने मेहनत करके कमाई करके लगपती दीजी बनी है और अब मोदी ने गारंटी दिये है कि मैं तीन करोड बेहनों को लगपती दीजी बनाऊंगा और तभी तो हिंदुस्तान कोने कोने ते हर मां हर बहन हर बेटी एक ही बात कह रही है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार भाई और भेनों बाज़ पाके इन पैसों के बीच आपको कॉंगरेस की एक्सरे मशीन के सावधान रहना है कॉंग्रेस के नेता कॉंग्रेस के साज़ादे गली गली में गुम करके कह रहे हैं जो उनको मोका मिलेगा तो वो आपका एक्सरे निकालेंगे आपके लोकर में क्या पड़ा है आपके बैंक में क्या खाते में पड़ा है आपके घर में कितना सोना पड़ा है कितने पैसे पड़े हैं यह सारा उसका हिसाद कताब लगाएंगे और फिर कहते हैं वह हम बांड देंगे ज्यादा जो हैं ले लेकर के बांड देंगे इतना ही नहीं है, वो एक ऐसे टेक्स की बात कर रहे हैं, आज आप हर माबाप मेहनत करके कुछ बचत करता है, अपनी जरुवत को कम करके बचत करता है, क्यों जो उसके मन में रहता है कि मरने के बाद बच्चों को कुछ दे करके जाओं, अपने संतानों को कुछ दे करके जाओं, और इसलिए वो कुछ बचत करता है, अब यह कहते हैं, जो बचत करते हैं आप, उस पर सिर्फ आपके संतानों का हक नहीं होगा, उस पर सरकार का भी हक होगा, और जो भी आपने बचाया है बच्चों के लिए, वो बच्चों को जाने से पहले आजासे जाजा सरकार ले लेगी, अगर आपके पाद दस एकर की जमीन है, अब आपको दस एकर की जमीन बच्चों को नहीं दे पाएंगे, पांच एकर सरकार ले लेगी, आपने गाउं में गर है, शहर में गर बनाया है, तो गर गया समझ लिजीए, अब मुझे पताइए, आपको ऐसी सरकार चाहिए क्या, जो आपकी महनत का पैसा लूट ले ऐसी सरकार चाहिए क्या आपकी संपति छीन के का उनका इरादा ये खतरना इरादा है ये इन माक्सवादियों का विचार है इन नक्षलवादियों का विचार है और इसलिए ऐसे लोगों से एक भी आदमी जित करके दिल्ली नहीं जाना चा आपको कॉंग्रेस से सतर रहने की दरूत है और उनके सारे साथी भी ऐसे ही है साथियों आज आयोध्या में 500 साल के बाद भव्य राम मंदिर बना राम बंदिर बनने से हर कोई खूश है आप खूश है और नहीं है अब मुझे पताईए भाई कि अंग्रेयजों के जाने के बाद देस आजाद होने के बाद पहले जिन राम मंदिर का काम शुरू होना चेह था नहीं होना चेह था इतने साल को लटका रहा क्योंकि उनकी वोट बेंग की राजनिती थी उनकी वोट बेंग की चिंता थी आपकी आस्था की चिंता नहीं थी आपकी भावना की चिंता नहीं थी आपकी सध्धा की चिंता नहीं थी कॉंग्रेस के पांद मोका था लेकिन कॉंग्रेस ये इस पभी तरह काम मैं सिर्फ रुकावटे पैदा की जिसकी राम में आस्था होगी वह ऐसे काम कभी नहीं कर सकता है कॉंग्रेस की राम में नास्ता है और ही उसके पास ऐसा एसास है और उनके सारे चेले चपाटे भी यही है ऐसा काम कोई डरी हुई पार्टी नहीं कर सकती तुष्टिकन के दबाव से जिरी हुई पार्टी नहीं कर सकती ऐसा करने के लिए जो साहत चाहिए होता है वो साहत 500 साल का इंतजार खत्म हो गया राम मंदिर बन गया और यह कहते हैं जो राम मंदिर बने लाग लग जाएगी को याग लगी क्या मंदिर बना गिने बना और भायू भेनों 500 साल के बाद यह सपना पुरा हुआ ना उसका कारान आपका एक वोट है आपके वोट की ताकत है जिसने 500 साल के इद्दादार को खत्म किया है इस पुन्न के हगदार आप है जिनके वोट की वज़े से पवित्र काम पूरा हुआ भायू और भेनों आपका वोट मजबूत भारत के लिए एक मजबूत सरकार बनाने के लिए पढ़ना चाहिए अब मुझे बताईए जिनके पास कभी 400 MP हुआ करते से वो पार्टी आज दाई सो पौने तिन सो लोगों को चुनाव नहीं लड़ा पा रही है अगर सरकार बनानी हो तो दो सो तहतर दो सो बहतर तो सीट चाहिए भाई वो इतनी लड़ा नहीं रहें तो सरकार बनेगी कैसे जीतेगे कैसे और इसलिए जो सरकार बनाने के लिए लड़ी नहीं रहे हैं तो उनके लिए आपका वोट बरबात करने की ज़रूत क्या है और इसलिए मैं आपसे आगर कर रहा हूं कि आप वोट दे करके सरकार को मजबुत बनाएगे और आप जब वोट देंगे न वोट सीधा सीधा मोदी के खाते में जाने वाला है साथ माई को गर्मी कितनी ही क्यों नहों पहले मतदान फीर जल्पान मतदान किये बिना जल्पान नहीं करेंगे यह हमें संकल्प करना है साथ माई को मेरे साथी रंजीत नायक निमालकरजी को आप जो वोट डालेंगे वो मोदी की शक्ति बढ़ाएगा माडा के लोगों से मेरा एक आगर और है आप इनको तो जिता हिए लेकिन मेरा एक और काम करिए यहां से जाने के बाद गाउं में मौले में परिवार में सब को बताना कि अपने मोदी जी आये थे और मोदी जी ने आपको नमस्कार भेजा है प्रणाम भेजा है मेरा प्रणाम पहुंचा देंगे सबी को मेरा प्रणाम पहुंचा देंगे मेरे ताथ बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद